एक लव्यो मोडे रेसिडेंसी स्कूर खुरदा मेरा नाम है गमित मार्थबहन तक्सा आठवी विस्जय हिंदी मत बाटो इंसान को यह जो कविता है तो आज हम यहां पे मत बाटू इंसान को कवी का नाम है विनई महाजन तो इस कवीता में विनई महाजन जी ने मनुश्य को मिल जूलकर रहने की प्रेणा दिहे मनुश्य को किसी भी बेदभाव में नहीं पड़ना चाहिए हमें सबी बेदभाव को भूला कर एकता की द्रस्टी से इस संसर को देखना चाहिए यहां प्रकृती भी हमें निरंतर यहीं उपदेश देती है तो इस कवीता में एकता मिल जूलकर रहना समन्ता आदी मुल्य समाविष्ट है तो आठवी कक्सा के चात्रों के घर पे जो भूखे उसमें देखते हुए मत बाटो इंसान को इस कवीता का अभ्यास हमें करना है तो यहाँपे कवी ने समझाया है कि मन्दीर, मस्चीद और गिर्जा घर ने सब जगह पे भगवान को बाट दिया है धरती बाटी, सागर बाटा और यह पूरे सागर का जो पानी है वो भी एक समाल ही है फिर भी लोगों ने इस पानी का भी बटवारा कर लिया है तो यहाँ पे कवे ने समझाते हुए खा है कि धर्ती बाटी सागर बाटा मत बाटो इंसान को अभी मनुस्य का बटवारा तो मत कीजे तो मंदिर, मस्जिद और गिज़ा घर में सभी जगह पे भगवान को बटवारा कर लिया है धर्ती को भी बाटली है और सागर है सागर का पानी भी सबके लिए एक समान है तो उसका भी बटवारा हो गया है तो अभी ये इंसान ही, इंसान का बड़वारा तो मत कीजिए अभी रहा तो शुरू हुई है, मंजिल बेठी दूर है उज्याला महलों में बंदी हर दीपक मजबूर है अभी रहा तो राह यानि शुरुआत, राह यानि रास्ता या मार्ग तो शुरू हुई है यानि अभी तो ये जो रास्ता है मार्ग है वो तो शुरू हुई किसका मंचिल तक पहुँचने के उज्याला महिलों में बंदी हर दीपक मजबूर है महिलों में दीपक जल रहा है पर वो किसे बंद होकर और वो दीपक भी मजबूर हो गया है उस महिलों में उज्याला तो है पर उस महिलों में बंद होकर जो दीपक दिया है वो भी मजबूर हो गया है मिलाना सूरज का संदेशा हर घाटी मैदान को धर्ती बाटी सागर बाटा मत बाटो इंसान को मिला का सूरज का जो संदेशा है वो मनुष्य तक मिलना चाहिए हर घाटी मेदान को घाटी है मेदान को धर्ती बाटी सागर बाटा यहां पर भी धर्ती को भी बाट लिया है और सागर को भी बटवारा हो गया है पर मत बाटो इंसान को मनुष्य है मनुष्य के बटवारे तो मत किया करो अब भी हरी भरी धरती है, उपर नील वितान है, पर ना प्यार हो तो जग सोना जलतारिकिस्तान है हरी भरी धरती, धरती पे अबी हरी भरी है, वितान यानि विस्तार अवकास परना प्यार होतो जग सोना जलता रिगिस्तान है धर्ती भी हरी बरी है और उनका जो आवकास है वो पुरी तरह फेल गया है हरी बरी धर्ती है उपर नील वितान है नील याने हरी आली चा गई है पर ना प्यार होतो जग सोना पर प्यार जग में दुनिया में प्यार जैसा प्रेम ही ना हो तो ये जो जग ही दुनिया है वो जलता रिगिस्तान की तरह है अभी प्यार का जल देना है हर प्यासी चटान को धर्ती बाटी सागर बाटा मत बाटो इंसान को अभी यहाँ पे अभी प्यार का जल देना है सब को प्यार का जो प्रेम बरा जल है वो सब के देना है समन्ता सब के साथ रहना है, मिलजूल कर रहना है धर्ती बाटी सागर बाटा मत बाटो इंसान को धर्ती को बाट लिया है सागर को भी बाट लिया है पर अभी इंसान के बड़वारा मत कीजिए साथ उठे सब्तों पहरा हो सूरज का हर द्वार पर हर उदास आगन का हको किलती हुई बाहार पर साथ उठे सबतो पहरा हो सूरज का हरदवार पर सूरज जब सूरज की प्रकास हमें मिलती है तो इसी तरह जग के सारे लोग सब एक दुसरे से मिलचूर कर है सब के साथ समन्ता से रहे तो यह जो उदासी का अंगन है वो उदासी हट चाएगी और सब के सब एक दूसरे के साथ बिलजूर करेंगे और खुसया ही खुसया होगे रोध ना पाएगा फिर कोई मोशम के मुस्कान को धर्ती बाटी सागर बाटा मत बाटो इंसान को रोध ना पाएगा फिर कोई मोशम की मुस्कान को मुस्कान यानि हास्टियों जब एक दूसरे के साथ हम मेलजुलकर रहेंगे सब के साथ समन्ता से रहेंगे एकता भाव रखेंगे तो हमारी जो मुस्कान है वो कोई छिन नहीं रिसकेगा और धर्ती बाटी धर्ती के बाट लिया है सागर को भी बटवारा हो चुका है तो अभी इंसान है मनुष्य है उनका तो बटवारा मत कीजिए तो यहाँ पे इस कविता में मनुष्य को समझाया गया है कि एकता सब के साथ मिलजूकर रहना और समन्ता ये आदिमुल्य है वो हमें एक दूसरे के साथ मिलजूकर है कर हमारा जो ये दुनिया है सुरुष्टी है उनक्या दुनिया के साथ सभी लोगों के साथ मिलजूकर रहना है तबी तो येकता है, में जुक करहेंगे और समन्ता की भावना सब के दिलों में बसेगी यहाँ पे इस मतबाटो इंसान को काव्य में विनाई महाचन्य समझाया है तो आटवी कक्सा के चात्रों को ये जो मतबाटो इंसान को काव्य है वो तैयारी करना है Thank you